दोस्तों, क्या आपने अभी तक RSI indicator use किया या उसका नाम सुना? अगर यूज़ नहीं किया, अगर यूज़ करते भी हो लेकिन आपको प्रॉपर पता नहीं कि उसका यूज़ कैसे करना है, उसकी क्या सेटिंग है, उसके कितने बेनिफिट हैं। अगर आप RSI indicator को यूज़ करते हो इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर, मैं लिख के देता हूँ कि आपकी जो ट्रेडिंग है वो ऑलमोस्ट 80% एक्यूरेट वहाँ से हो जाएगी। आप 80% अपनी एक्यूरेसी बढ़ा सकते हो RSI indicator को यूज़ करके। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो फॉरेक्स के अंदर, जिस भी, जिस भी मतलब जो भी आप ट्रेडिंग कर रहे हो इंट्राडे के अंदर, आप अगर RSI indicator use नहीं करते तो आप ये समझ लो कि आप बहुत बड़ा मतलब बेनिफिट जो आपको था उसका वो आप मिस कर रहे हो। तो क्या होता है RSI indicator, कैसे उसको यूज़ करना है, क्या सेटिंग करनी है, पूरा प्रॉपर दिखाऊंगा। वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना, कैसे काम करता है और कैसे आपने उसको बेस्ट उसका यूज़ करना है। सबसे पहले मैं आपको अपना लैपटॉप या फ़ोन ओपन करना है। ट्रेडिंग व्यू के ऊपर जाके आपको ऊपर दिख रहा होगा यहाँ पे इंडिकेटर्स का ऐसा ऑप्शन आपको होगा, इस पर क्लिक करना है। देखो आप जब यहाँ पे RSI search करोगे तो RSI आपको बहुत सारे आएंगे, लेकिन आपको सिंपली रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे ध्यान से देखो, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स के ऊपर आप क्लिक करोगे, फिर यहाँ से ऐसे बैक आओगे तो देखो आ गया यहाँ पे नीचे इस तरह से। अगर आप पहली बार यूज़ करो तो आप सोचोगे कि यार यहाँ पे कैसे इसको देखें, ये जो बीच में दो लाइन्स है, एक यहाँ पे ये ऐसा टेबल जैसा आ गया तो क्या है। तो आप टेंशन मत लो, मैं आपको पूरा सिखाने वाला हूँ, लेकिन ये बहुत काम का है आपके लिए अगर आप इसको समझते हो। सबसे पहले देखो आप यहाँ पे जहाँ पे RSI लिखा है, आपको यहाँ पे जाना है। आपके सामने इसके सामने चार ऑप्शन होंगे, एक ये आईज़ का होगा, आप इसको हाइड कर दोगे, हाइड नहीं करना है। उसके बाद एक कट का ऑप्शन है, फिर ये इसमें ये सोर्स कोड का, इस पर आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ यहाँ पे सेटिंग का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। सबसे पहले आपको इसकी सेटिंग करनी है, क्योंकि बहुत से लोग RSI देखते हैं यार दो लाइन से ऊपर जा रहा नीचे जा रहा क्या है, लेकिन आप लोग सेटिंग ही नहीं चेक करते। सबसे पहले सेटिंग करनी है, आपको सेटिंग पे जाना है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, सबसे पहले इनपुट का ऑप्शन, इनपुट में अगर आपकी ये सेटिंग है, देखो यहाँ पे RSI length अगर 14 है तो इसको यही रहने देना है। सोर्स में आपको यहाँ पे बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन आपको क्लोज पे ही रखना है। उसके बाद एम ए टाइप, अगर एम एस ए आ रहा है 14 2 ये चेक कर लो ऐसे, ये सेम ऐसा एज अ डिफॉल्टर आपका होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे दूसरा इसमें स्टाइल, तो स्टाइल में आप यहाँ पे अगर आपको कोई कलर कंफर्ट नहीं लग रहा है तो आप जैसे R S I, R S I band, M A है, आप इसको चेंज कर सकते हो। लेकिन अगर डिफॉल्टर में आपको ठीक लग रहा है तो आप सेटिंग भी इसकी ठीक मतलब यही रख लो। उसके बाद तीसरा वाला जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो यहाँ पे आपको चेंज करना है वो है विजिबिलिटी। विजिबिलिटी पे जब आप जाओगे यहाँ पे, सॉरी सेकंड वाले में आपको एक सेटिंग चेंज करनी है, वो है यहाँ पे देखो RSI upper band, यहाँ पे एक दिखा रहा है आपको सामने कलर और उसके सामने एक नंबर दिखा रहा है। फिर है RSI middle band and RSI lower band. यही तीन चीज़ें जो है ये काम की है, इसी के ऊपर हमारा जो RSI है वो यूज़ होता है। क्या है अपर बैंड, क्या है लोअर बैंड। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे 70 है, यहाँ पे आपको 60 कर देना है।
और जहाँ पे थर्टी है वहाँ पे आपको फोर्टी कर देना है। देखो इसका क्या बेनिफिट है ये मैं बोलता हूँ, जब आप इसको ओके करोगे, ये जो आपका यहाँ पे जो चार्ट था जो आपको दिख रहा था ग्राफ, वो थोड़ा छोटा हो गया। इससे आपका अब क्या बेनिफिट है, आप RSI को और बेस्ट यूज़ कर पाओगे। तो RSI का मतलब क्या है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। देखो इसके अंदर एक वर्ड है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ मतलब कि मार्केट में एक स्ट्रेंथ आती है, एक मोमेंट आता है, लेकिन आप इसको कैसे आप RSI के ज़रिए पहचानोगे। देखो अब यहाँ पे क्या नंबर आ रहा है, हमने रखा लोअर बैंड हमारा है फोर्टी, मिडिल बैंड है फिफ्टी एंड अपर बैंड है सिक्सटी, फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी। तो देखो अभी कहाँ पे मार्केट, अभी हमारी मार्केट है ऊपर ऑलमोस्ट सिक्सटी के ऊपर। तो हमको कहाँ पे ट्रेड लेना होता है, हमको या तो फोर्टी या ऊपर सिक्सटी, लेकिन वो कैसे? देखो जब मार्केट यहाँ से मतलब फिफ्टी से ऊपर के लिए जाती है, अब मैं आपको दिखाऊंगा आपको कौन कौन सी टाइम फ्रेम के ऊपर यूज़ करना है, आपको मैं सब टाइम फ्रेम के ऊपर दिखाऊंगा, फाइव मिनट फिफ्टीन मिनट। आप देखो RSI का कमाल क्या है। अब यहाँ पे देखना, देखो यहाँ पे ऐसे आओ आगे, आप देखो जब मार्केट यहाँ पे थी, जब मार्केट सिक्सटी के पास पहुंची तो यहाँ पे होता है मूवमेंट, मतलब एक स्ट्रेंथ आती है मूवमेंट के अंदर। जब मार्केट सिक्सटी को क्रॉस कर देती है, जो इसका अपर बैंड रहता है उसको क्रॉस करते तो वो हमारा बाइंग जोन होता है। लेकिन अगर वहाँ पे रिजेक्शन ना हो तो, तो यहाँ पे देखो आप एकदम से कितना मूवमेंट आता है मार्केट में। और एक यहाँ पे आप देखो, देखोगे यहाँ पे जब मार्केट थी, ये देखो इस लेवल पे जब मार्केट थी यहाँ पे, तो ये जोन था, इस जोन को क्रॉस किया, देखो एकदम से मूवमेंट यहाँ पे आया और मार्केट ने यहाँ पे एक अच्छा खासा मूवमेंट लिया। और एक और चीज़ यहाँ पे आप देखोगे, आपको मैं दिखाता हूँ थोड़ा इसको मैं छोटा करके, कि मार्केट में जब भी इस तरह का बाइंग और सेलिंग जोन बनता है, हम बोलते हैं कि मार्केट में अगर मार्केट सिक्सटी को क्रॉस करती है तो हमारा अगर रिजेक्शन नहीं मिलता है तो आपको एक यहाँ पे बाइंग करनी होती है। और उस सेम जब मार्केट यहाँ पे फोर्टी को नीचे के लिए आती है तो आपका यहाँ पे सेलिंग का स्ट्रेंथ बनता है। तो इसका मैं दिखाऊंगा कि क्या ये मार्केट में काम कर रहा भी है कि नहीं कर रहा है। लेकिन जो मार्केट, अगर मार्केट फिफ्टी के बीच में है तो वो बोलते हैं वहाँ पे नो, मतलब वहाँ पे आपको ट्रेडिंग जोन नहीं करनी है, वहाँ पे ट्रेड नहीं। जहाँ पे भी मार्केट है, अभी मार्केट है सेंटर में, फोर्टी और सिक्सटी के बीच में या फिफ्टी उसके बीच में है, तो वहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन होता है। यहाँ तो आपको, और एक और चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखो, देखो अब मैं इसको वन आवर के ऊपर लेता हूँ। अब यहाँ पे देखो आप वन आवर के ऊपर ये देखना, यहाँ पे थी मार्केट, ये देखो ऊपर से कहाँ पे थी मार्केट हमारी, चेक करो, यहाँ पे थी, ठीक है। और नीचे देखना ग्राफ यहाँ पे कहाँ पे सिक्सटी को क्रॉस किया और नो नो रिजेक्शन, यहाँ से मार्केट में बूम देखो फिर कैसे, और यहाँ भी देखो ऊपर एकदम से ऊपर गई मार्केट, और फिर ये उसके बाद देखो फिर यहाँ से, और फिर जब यहाँ से रिजेक्शन मिला। और एक और चीज़, मतलब मार्केट जितना ऊपर यहाँ पे जाती है तेज़ी से, और जब रिजेक्शन मिलता है मार्केट उसी स्पीड से नीचे भी आती है। इसका आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, देखो जब यहाँ पे थी मार्केट। अब एक चीज़ और आप ध्यान में रखोगे, आप बोलोगे कि भाई देखो यहाँ से नीचे आया तो यहाँ भी नीचे जाएगा, नहीं, मार्केट यहाँ तक गई नहीं टॉप में हमारे, देखो ये हमारा टॉप लेवल था यहाँ पे और यहाँ हमारी टॉप गई मार्केट, ये देखना इस वाले लेवल पे गई। लेकिन जब मार्केट यहाँ टॉप पे ही थी, लेकिन यहाँ नीचे जो देखो RSI हमारा दिखा रहा है कि वो नीचे फोर्टी को क्रॉस कर चुका है। तो देखो फिर उसके बाद मार्केट यहाँ पे गिरती है और देखो यहाँ से जब फोर्टी से हमारा मतलब नीचे के लिए आया और प्राइस देखो कितनी तेज़ी से नीचे गिरा यहाँ पर। तो एक स्ट्रेंथ में अगर मार्केट सिक्सटी को क्रॉस कर देती है, मतलब बिना किसी यहाँ पे रेजिस्ट रेजिस्टेंस के, तो मार्केट में आपको बाइंग करनी होती है। लेकिन आपको मेक श्योर करना है कि मार्केट में कोई पैटर्न बन रहा है। जैसे यहाँ पे देखो एक पैटर्न बन रहा था हमारा यहाँ पे, उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे इसको ब्रेक किया और एकदम से मूवमेंट मिला और वहाँ सैम आपको यहाँ RSI भी दिखा रहा था। और एक और चीज़, अगर मार्केट को यहाँ पे कहीं रेजिस्टेंस मिलता है, देखो जैसे यहाँ पे आप बहुत ध्यान से देखना, ये तीन चार चीज़ें जो आपको समझनी है। जैसे यहाँ पे देखो मार्केट सिक्सटी के पास थी लेकिन रिजेक्शन यहाँ से मिला, तो रिजेक्शन जब यहाँ से मिला मार्केट ने क्या किया, उतना तेज़ी से मार्केट नीचे गिरती है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट थी और देखो फिर कितना तेज़ी से मार्केट वापस भी नीचे गिरी। तो ये आपको यहाँ पर भी ऊपर दिख रहा होगा कि मार्केट जब टॉप पे थी यहाँ पे इसको रिजेक्शन मिलता है, उसी तेज़ स्पीड से यहाँ मार्केट नीचे गिरती भी है। और सेम ऐसा यहाँ पे सेलिंग के अंदर भी आप देखोगे, थोड़ा सा मैं छोटा करता हूँ ताकि आपको दिखाता हूँ कि कैसे ये काम करता है। ये देखो यहाँ पे मार्केट थी हमारी, तोड़ा और इसने मार्केट को एकदम से इसमें बूम लाया। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ ताकि आप थोड़ा और क्लियर देख पाओ। ये हमारा था वन आवर के ऊपर, अब मैं इसको पंद्रह मिनट के ऊपर लेता हूँ। तो आपने इसमें तीन चीज़ें याद रखनी है। एक है जब मार्केट बिना किसी रेजिस्टेंस के या बिना किसी मतलब कोई रुकावट नहीं आ रही है, सिक्स को क्रॉस कर रहा है, तो आप वहाँ पर बाइंग कर सकते हो। लेकिन अगर मार्केट वहाँ पे रोक रहा है, उसको सपोर्ट मिल रही है, रेजिस्टेंस मिल रहा है ऊपर से, तो आपको सेलिंग नहीं करना है, आपको बाइंग नहीं करना है। देखो यहाँ पे जैसे मार्केट यहाँ पे गई सिक्सटी के पास, ये ऊपर देखो यहाँ पे, और नीचे देखना यहाँ पे RSI हमारा कहाँ पे है, एकदम सिक्सटी के पास है, तो रिजेक्शन मिलता है यहाँ पे मार्केट को, मतलब मार्केट नीचे के लिए बैक होती है। और अब इसको मैं डिलीट करता हूँ, ये देखो किस स्पीड से मार्केट नीचे के लिए गिरती है। ये देखो यहाँ पे भी इसी सेम स्पीड से, मतलब स्ट्रेंथ बोलते हैं, स्ट्रेंथ का मतलब यह है कि स्पीड से फिर उसी स्ट्रेंथ से मार्केट गिरती है या उठती है। आप देखो अभी कहाँ पे मार्केट मिडिल जोन में, यहाँ से ना तो आपका बाइंग का बन रहा है ना सेलिंग का, तो ये ऐसा जोन है जहाँ पे आपका ना तो बाइंग है ना सेलिंग है। लेकिन आपको मेक श्योर करना है कि जब मार्केट अगर सिक्सटी के ऊपर जा रही है और आप देख रहे हो कि यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस नहीं मिल रहा है, और क्या मार्केट में भी कोई पैटर्न ऐसा बन रहा है या नहीं, ऐसा नहीं कि आपको सिक्सटी के ऊपर गए और आपने बाई कर दिया या फोर्टी के नीचे आया आपने सेल कर दिया। आपने मेक श्योर करना है कि ऐसा कोई पैटर्न बन रहा है। तो तीन चीज़ें आपने याद रखनी है कि अगर मार्केट फिफ्टी के आसपास है तो वो वहाँ पे नो सेलिंग जोन है, मतलब RSI बोलता है कि आप वहाँ पे ट्रेड ना लो, मतलब सेलिंग नहीं, नो ट्रेड जोन, वहाँ पे ट्रेड आपको करना ही नहीं है क्योंकि वहाँ पे स्ट्रेंथ नहीं है, मार्केट में मूवमेंट नहीं है। और अगर मार्केट सिक्सटी के ऊपर जा रहा है विदाउट किसी रेजिस्टेंस के, कोई रेजिस्टेंस मार्केट को नहीं मिल रहा है, तो आप वहाँ पे बाइंग कर सकते हो। जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है, देखो यहाँ पे था मार्केट इस जोन को तोड़ा और फिर देखो कैसे यहाँ पे मार्केट ने ऊपर, अब दो घंटे के ऊपर देखते हैं हम यहाँ पे कि कितने पैटर्न हमारे बन रहे हैं। अब यहाँ पे देखो सैम, ये देखो यहाँ पे फ्रेंड अच्छे से देखो, अभी इस वाले जोन को देखो, यहाँ पे थी मार्केट हमारी, इसको मैं थोड़ा सा करता हूँ, देखो काम कर रहा है कि ना कर रहा है। देखो टू घंटे के ऊपर आपको एकदम यहाँ पे क्लियर पैटर्न दिख रहा है। यहाँ पे थी मार्केट, देखो सिक्सटी को क्रॉस किया और यहाँ पे ऊपर भी देखते जाओ, फिर यहाँ से कैसे ये उठता है और ऊपर से ये भी उठता है। और आपने एक चीज़ पढ़ी होगा, अगर आप में से नहीं कि बोलते हैं ना वो डायरेक्टली, क्या ये प्राइस के डायरेक्टली है, प्रोपोर्शनल डायरेक्टली है? बिल्कुल, ये बढ़ेगा तो प्राइस भी बढ़ेगा, ये कम होगा तो प्राइस भी कम होगा। वो बोलते हैं ना इन्वर्स नहीं है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब अगर प्राइस ये RSI हमारा बढ़ता है तो हमारा प्राइस भी बढ़ता है, और अगर RSI गिरता है तो प्राइस भी गिरता है। उसके बाद देखो आप यहाँ पे, यहाँ से मार्केट ने एकदम बूम बनाया और उसके बाद यहाँ पे देखना आप, ये जब मार्केट यहाँ से फिर जो आपको मैंने बोला ना, आप यहाँ पे दिखाता हूँ आपको थोड़ा सा करके मैं, देखो यहाँ से बैक आया यहाँ पे, और फिर जब सिक्सटी के पास गए यहाँ पे मिलता है इसको रिजेक्शन। तो देखो फिर यहाँ से जब मैंने बोला अगर सिक्सटी के पास मार्केट को रिजेक्शन मिलता है तो फिर तेज़ी से नीचे गिरता भी है, मतलब देखो फिर गिरा यहाँ तक। और इसका आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखो ये यहाँ पे दिखा रहा था ना, ऐसे गया और रिजेक्शन मिला यहाँ पे, देखो RSI में रिजेक्शन दिया और कितना गिरा है फिर नीचे, देख रहे हो। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि अगर इसको रिजेक्शन मिलता है वहाँ पे तो आप फिर सेलिंग का कर सकते हो, लेकिन अगर वहाँ पर रिजेक्शन नहीं मिलता है, मार्केट अच्छे मूवमेंट के साथ स्ट्रेंथ में मार्केट ऊपर जाएगी तो आपका वहाँ पे बाइंग का जोन बनेगा। तो आपने तीन चीज़ों को ध्यान रखना है। अगर फिफ्टी के बीच में है तो आपको ये करना है कि आपको ट्रेडिंग, मतलब RSI कहता है कि वहाँ पे ट्रेडिंग जोन नहीं है। RSI का एक ही इसके जो दो मेन काम है कि अगर फोर्टी को स्ट्रेंथ के साथ तोड़ता है नीचे के लिए तो आपका वहाँ पे देखो, यहाँ पे अब यहाँ पे देखना फ्रेंड, यहाँ पे थी मार्केट, ये देखो कैसे यहाँ से तोड़ता है नीचे के लिए, और RSI देखो जब यहाँ से गिरता है तो कैसे स्ट्रेंथ के साथ टूटता है। फिर से आप यहाँ पे देखो और ऊपर भी देखो, यहाँ पे, यहाँ पे देखो इसको तोड़ता है तो स्ट्रेंथ का तोड़ता है। यहाँ पे देखो ये वाला जोन देखो यहाँ से नीचे गिरा और देखो जब RSI को इसे तोड़ा और नीचे की स्ट्रेंथ से आया। तो RSI के यही दो इसमें मेन फंक्शन है। और जो आपको मैंने तीसरा फंक्शन यहाँ पे ये है कि अगर इसको यहाँ पे रोकता है, देखो रोका है यहाँ पे कितना, और उतना तेज़ी से गिरा भी नीचे है। अगर इसको सिक्सटी के आसपास अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिलता है तो मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे गिरती भी है। और सेम ऐसे अगर इसको यहाँ पे ऊपर से आते हुए कोई ऐसा रेजिस्टेंस मिलता है तो नीचे से बाइंग के लिए भी उतना तेज़ी से ही जाता है। उसका एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा अभी कि अगर यहाँ पे कहीं इसको रेजिस्टेंस मिलता है, देखो यहाँ पे जब गिरा और टूटा, उसके बाद देखो यहाँ पे जब आया, ये वाला एग्जाम्पल देता हूँ अभी मैं आपको। यहाँ पे देखो यहाँ से मार्केट आया यहाँ पे और नीचे इसने इसको सपोर्ट दे दिया, मतलब नीचे नहीं जाने दिया, इसको क्रॉस नहीं करने दिया फोर्टी को। फिर देखो किस तेज़ी से यहाँ से ऊपर गया और फिर यहाँ पे भी जब तोड़ा है तो एकदम बहुत स्पीड से, मतलब एकदम यहाँ पे फिर मार्केट ऊपर गई है।
और आप देखो यहाँ से फिर टूटा है नीचे के लिए। आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर दिख रही होगी कि जब भी प्राइस कहाँ पे है, अगर हमारा प्राइस कहीं फिफ्टी के बीच में, मतलब इसके बीच में चल रहा है, तो देखो उस टाइम मार्केट में उतना मूवमेंट नहीं, बीच में तो ऊपर जाता है तो वहाँ से नीचे के लिए गिरता है, और नीचे आता है तो नीचे से फिर ऊपर के लिए जाता है। लेकिन अगर बीच में चल रहा है तो आप में आपको उतना मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। तो तीन चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि अगर मार्केट सिक्सटी को क्रॉस कर जाता है और उसके साथ आपने देखना है कि मार्केट में क्या कोई मूवमेंट, कोई पैटर्न बन भी रहा है या नहीं बना। अगर कोई पैटर्न नहीं बन रहा है तो आपको उसका देखना है, जैसे कोई पैटर्न मतलब वैसा बाइंग का पैटर्न बन भी रहा है या नहीं बन रहा है, तो वो दो चीज़ें अपने ध्यान में रखनी है। ऐसा नहीं कि यहाँ से सिक्सटी को क्रॉस कर गया और कोई पैटर्न नहीं बन रहा है तो आपने बाई कर दिया, उस चीज़ का ध्यान रखना। लेकिन ये बोलते हैं कि अगर स्ट्रेंथ के साथ बिना किसी रेजिस्टेंस के साथ, देखो जो आपको दिख भी रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिख रहा है बहुत जगह पीछे, यहाँ पे देखो देख, देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो, ये बाइंग का है और नीचे सेलिंग का भी देख लीजिए, सेलिंग का देखो, ये देखो सेलिंग का, ये देखो सेलिंग का, जब इसने तोड़ा है इसको तो अच्छे खासे सेल यहाँ ट्रेड लगे हैं। और ये देखो बाइंग का जब यहाँ से उठा है, यहाँ से उठा है तो यहाँ पे फिर अच्छा खासा बाइंग का देखो यहाँ पे पैटर्न भी बन रहा था। मार्केट ने पहले साइड वेव लेके और फिर यहाँ से जब RSI ने ऊपर के लिए गया और फिर ये भी प्रॉपर ऊपर गया है, तो ये आप देख सकते हो उसके यहाँ पे। उसके बाद देखो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस मिलता है और फिर तेज़ी से गिरता भी है। तो आई होप आप लोग ये समझ चुके होंगे। और इसकी जो सेटिंग मैंने आपको बोली, एक ही सेटिंग चेंज करनी है, बाकी बाय डिफ़ॉल्ट ही रखनी है। और तीन चीज़ें याद रखनी है, अप डाउन एंड मिडल में नो ट्रेड। और रेजिस्टेंस लेते समय आपको अगर मार्केट या तो गिरेगी या तो उठेगी। कोई भी डाउट रहा होगा इसको लेके, इस वाले इंडिकेटर को लेके, तो नीचे कमेंट करो। और आप में से अगर किसी को भी हमारे वीआईपी ग्रुप के सिग्नल्स चाहिए, नीचे मैंने व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दे रखी है, वहाँ पे ज्वाइन हो जाओ। या किसी को भी आप में से फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट मैनेजमेंट करवाना होगा तो वो भी हम करते हैं, उसके लिए भी आपको नीचे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होकर मेरे को पर्सनली कॉन्टैक्ट करना होगा। और अगर आपको फॉरेक्स ट्रेडिंग का फुल कोर्स सीखना है तो प्ले स्टोर पर जाके ट्रेडिंग गुरु ऐप को डाउनलोड करो, वहाँ पे आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। उसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी दे दूंगा। अगर आपको ट्रेडिंग का उतना आइडिया नहीं है कि ट्रेडिंग क्या होती है, कैसे करते हैं, या आपको आती भी है ट्रेडिंग लेकिन आप प्रॉपर प्रॉफिट नहीं निकाल पा रहे हो, तो ट्रेडिंग गुरु ऐप के अंदर आपको basic, zero to hero, advance level course, सब कोर्स मिल जाएंगे, पीडीएफ्स, बुक्स, तो जिसके ज़रिए आप अपनी ट्रेडिंग को बेहतर कर सकते हो। और मैं इसी यूट्यूब चैनल पे लाइव ट्रेड भी करवाता हूँ और डेली एनालिसिस आपको मिलता है गोल्ड का। यहाँ पे हर सुबह छः बजे हम वीडियो को पब्लिक कर देते हैं, तो हर दिन ट्रेड लगाने से पहले हमारी वीडियो को चेक किया करो कि कौन सा मार्केट में एनालिसिस में जो है हमारा, उसमें बाइंग बन रहा है कि सेलिंग बन रहा है। पूरे दिन का एनालिसिस करके देते हैं आपको उस दिन का। तो हर दिन सुबह छः बजे की वीडियो हमारी चेक किया करो, उसके बाद ही फॉरेक्स के अंदर गोल्ड में ट्रेड किया करो। बाकी जो हमारे एक्यूरेट सिग्नल है जो हम दिन में पाँच छः बार अपने वीआईपी ग्रुप में देते हैं, उसके लिए आपको हमारे ग्रुप में ज्वाइन होकर हमसे कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको हम वहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे देंगे। तो आई होप आप लोग समझ चुके होंगे। कोई भी डाउट है तो मेरे को नीचे पूछ सकते हो। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आप फेसबुक पे इस वीडियो को देख रहे हो तो वहाँ पे पेज को फॉलो कर दो। Thank you friend.